स्वागत है आपका all India anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे साथ all India anganwadi news channel में। मैं हूं sudhanshupatel और आज आप देख रहे हैं सच्ची खबरें। यहां पे आप लोगों के मानदेय को लेकर के मैं आज कुछ बातें बताने वाला हूं। जैसा कि हमारी बहनों का मानदेय जो कटा हुआ था, 3 माह का मानदेय जो रुका हुआ था, उसके बारे में, और तो और जनवरी और फरवरी जो मानदेय उसके बारे में भी हम यहाँ पे आवाज़ उठाने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारी उन बहनों के लिए ये मैं खुशखबरी देना चाहता हूँ, क्योंकि ये खुशखबरी भी हो सकती है और अन्यथा ये एक चुनाव को देखते हुए जुमले भी साबित हो सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे बताया जा रहा है, ये मेरे यहाँ के विधायक जी, हमारी बहन है माया सिंह जी, उन्होंने मैसेज भेजा है, ग्रुप में ऑडियो क्लिप डाली है और उन्होंने बताया है, फ़ोन से उनकी बात हुई है, तो विधायक जी से बात हुई है, सांसद विनोद सोनकर जी हैं उनके वहां से आज मुख्यमंत्री जी से पिछले मानदेय के लिए उन्होंने कहा है, उन्होंने बताया है, उन्होंने सिर्फ फोन करके मुख्यमंत्री जी की वार्ता हुई है या नहीं हुई है वो हमारे माननीय विधायक जी ही जान सकते हैं, लेकिन बहन को जो फोन करके बताया गया माननीय विधायक जी के द्वारा, उन्होंने यही कहा है तो कि आपकी जो समस्याएं हैं मुख्यमंत्री जी से वो मानदेय के बारे में हमने बता दिया है। अब लेकिन चीज़ें ये हैं कि आज तक किसी को आंगनबाड़ियों की फिक्र नहीं हो रही थी, क्योंकि इतने दिन से आप लोग देख रहे थे, बहनें इतने धरने कर रही थी, तब ना कोई हमारे विधायक जी मैदान में आते थे आंगनबाड़ियों की आवाज़ बुलंदियों पर ले जाने के लिए, ना कुछ होता था, क्योंकि हर कोई जानता है ये समस्या हर एक बहन की है। इतनी ज़्यादा संख्या में बहनें हैं, साढ़े पौने चार लाख आंगनबाड़ी और साथ में सहायिका, आशा, तमाम वर्ग जुड़ा हुआ है इसमें। तो यहाँ पे क्या सही है क्या गलत है, लेकिन ये जो प्रयास हैं हमारी बहन के, वो वाकई सराहनीय है, क्योंकि बहन ने अगर कुछ किया है तो उसकी सराहना हम जरूर करते हैं, क्योंकि देखिए बिना प्रयासों के सफलता भी नहीं मिलती है। अब चाहे हमारे विधायक जी हों, बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि ये चीज़ें चुनाव को देखते हुए एक जुमलेबाजी साबित हो भी सकती है, जो कि उनकी बात बिल्कुल सत्य है, सौ में सौ परसेंट, इसको भी अनदेखा नहीं किया जा सकता। लेकिन एक बात वही राह निकल के कहाँ से आती है, इन्हीं चीज़ों से जो उम्मीद की किरण भी जगती है कि अगर मान लीजिए आवाज़ उठाई गई है, मुख्यमंत्री जी से बात पहुंचाई जाती है और मान लीजिए चुनाव को देखते हुए ही जो 3 माह का पैसा अगर सरकार दे देती है चुनाव से पहले, तब तो बात ठीक है, अन्यथा इन चीज़ों को लेकर अगर चुनाव निकल गया, चुनाव तक यही हवाले बस दिए जाते रहे कि आने वाले समय में हमने बात कर दी है और सब हो जाएगा, तो वाकई में समझ लीजिएगा कि लोगों की जो बातें हैं वो सच होने वाली है। अभी आप लोगों को आइडियो वगैरह भी सुनाएंगे और उससे पहले आप लोगों को कुछ और बातें बता दूं। हमारे सुनील भाई, हमारे सुनील भाई जी हैं गाजियाबाद से, और उनको बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि उन्होंने जो यहाँ पे लिखा है वाकई में वो वाकई में बहुत सही लिखा है और सटीक लिखा है। जी आपकी बात सही है, उन्होंने कहा है अपने ग्रुप वगैरह में बहुत बात ज़्यादा कमेंटबाजी हो रही है, लेकिन उस चीज़ को लेकर उन्होंने उनका भी कहना है कि लेकिन क्या ये बातें मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में कटा मानदेय नहीं है। मुख्यमंत्री जी खुद भी जानते हैं कि ये मानदेय बहनों का कटा था 3 माह का, ऐसी तमाम चीजें बार-बार ज्ञापन के तौर पर जिला अधिकारियों को भी दी गई, सरकार तक पहुंचाई गई, फिर और उसके बजाय और आपको पता होगा इतने वीडियो आते, सब कुछ होता है, लेकिन डायरेक्टर जी को क्या ये नहीं पता है कि जनवरी और फरवरी का मानदेय बहुत सी जगह पहुंच गया, बहुत सी बहनों के खातों में आ गया, दो माह का एरियर भी आ गया, लेकिन वही बहुत सी बहनें आज भी मानदेय के लिए परेशान इधर से उधर। उनकी आवाज़ क्यों नहीं सुनी जाती है, क्यों उनका मानदेय समय पर नहीं दिया जाता है? तो इन चीज़ों को लेकर सख्ती भी दिखानी होगी। तो अगर हमारे विधायक जी ने जो प्रयास किया है और मुख्यमंत्री जी से बात कही है और हमारे मुख्यमंत्री जी इस पर एक्शन लेते हैं और डायरेक्टर जी को एक कड़ा संदेश देते हैं कि बहनों के साथ में जो एक किया जा रहा है, जो इनके मानदेय के भुगतान में देरी की जाती है, उनके बारे में उनको भी सोचना चाहिए। लेकिन यहाँ पे हमारे भाई का क्या कहना है, यहाँ पे आप देख लीजिए, उनका भी जो कहना है वो वाकई में बिल्कुल सही है। आपसे नेताओं द्वारा इसलिए संपर्क किया जा रहा है। जो हमारी बहनें हैं दरअसल संगठन से जुड़ी, जैसे हमारी माया सिंह जी बहन, आप जानती हैं कि आपके नीचे कितनी ऐसी हमारे प्रदेश की बहनें जुड़ी हैं, आपके जिले की बहुत सी बहनें हैं जिनका वोट सरकार को दिख रहा होगा। तो क्योंकि आप अध्यक्ष हो और आपके द्वारा कोई भी निर्णय बहुत आंगनबाड़ियों का वोट बैंक बन सकता है, आप समझ रही हैं। तो ये बात भाई की हमारे बिल्कुल सही है, उनका जो भी कहना है। फिलहाल के लिए मैं ये नहीं कहता कि इन चीज़ों का जो प्रयास है वो गलत है, प्रयास बहुत अच्छा है, इसमें माननीय विधायक जी को भी धन्यवाद मैं देना चाहता हूं और हमारी अपनी बहन को भी जो माया सिंह जी हैं। लेकिन मैं कहना यह चाहूंगा, हर चीज को सूझबूझ के हिसाब से आगे बढ़ाएं। देखिए, अगर चुनाव से पहले पैसा नहीं आता है तब तो समझ जाइए आप लोग खुद ही कि क्या सब माच रहा है, क्यों ये सब किया जा रहा है। अन्यथा आप जानते हैं और हमारी बहनें भी जागरूक हैं, आज के टाइम पे ज़्यादा कुछ उनको बताने की भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा, समय से पैसा आए तब तो ठीक है। अभी जनवरी और फरवरी का ये तो तीन माह जो पहले का कटा हुआ मानदेय है कुछ बहनों का, उनके लिए आवाज़ ये थी, लेकिन यहाँ पे जो जनवरी और फरवरी के लिए बहनें आज भी परेशान हैं, उनका क्या किया जाए। रही बात डाटा फीडिंग की, लोगों को बहुत परेशानियां आ रही हैं। बताया जा रहा है कार्य सुपरवाइजर बहनों को दिया गया, लेकिन वो फीड कराने के लिए आंगनबाड़ी बहनें परेशान हैं, कहाँ जाएं, कैसे करें, क्या करें, उनकी समझ में नहीं आ रहा है। जागरूकता के लिए हमने भी कई वीडियो डाले कि ऐसे ऐसे डाटा फीड करना होगा हमारी बहनों को, और ये तमाम चीज़ें हैं, आप देख पा रहे होंगे। आगे जो है एक और बात आपको मैं बताना चाहूँगा, ये हमारे भाई के द्वारा जो भी यहाँ पे बताया गया है वाकई में वो बहुत सही है। यहाँ पे इनका कहना है कि अपना कटा मानदेय के लिए भी इनकी खुशामद करनी पड़ रही है, आज आप देख रहे हैं। और अगर चुनाव से पहले आ जाए तो ठीक है, वरना समझ लेना कि वोट के लिए सिर्फ और सिर्फ जुमलेबाजी हो रही है। क्योंकि आप सबने देखा तीन अभी दो जब सरकार सत्ता में भाजपा नहीं आई थी यहाँ पे, तब कहा था हम आंगनबाड़ियों का सम्मानजनक मानदेय देंगे, तीन माह में कमेटी बनाएंगे और उसके आधार पर आपका सम्मानजनक मानदेय कर देंगे। कई बार रैलियों में हमारे मुख्यमंत्री जी जाकर के कहते हैं दस दस हजार मानदेय करेंगे, और फिर बढ़ाया तो क्या बढ़ाया, पंद्रह सौ प्रोत्साहन बढ़ाया, वो भी दो दो महीने लेट हो जाते हैं, मानदेय भुगतान नहीं हो पाता है डायरेक्टर जी के द्वारा। कैसे ये निदेशालय में काम हो रहे हैं और क्या सब कुछ चल रहा है, क्या सरकार को इस चीज पर भनक नहीं होती? सब कुछ होता है और नहीं होता है तो भनक इनको करनी चाहिए, लेनी चाहिए वहां की सुध की आंगनबाड़ी बहनों के साथ में जो मात्र चार पांच हजार मानदेय दिया जा रहा था, वो भी अगर समय पर ना पहुंचे तो कैसे परिवार का भरण पोषण होगा। सिर्फ कहने से ये बातें नहीं होती है कि आप यशोदा माँ हैं और आप ललने पाल नहीं हैं।
सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि ऐसे हमारी बहनों को जो है कह करके सरकार कहती है और इतना सम्मान देती है, लेकिन वही सम्मान दिखाई भी देना चाहिए। और यहाँ पे हमारे विधायक जी की जो आवाज़ है वो भी बुलंदियों पर जाए। मैं तो चाहता हूँ कि जो आपका चुनाव से पहले ये मानदेय कटा हुआ हमारी बहनों का, जिनका कटा था 3 माह का मानदेय, वो भी वापस आ जाए। और साथ ही साथ जो अक्टूबर और सितंबर और अक्टूबर का या अक्टूबर या नवंबर का जो 2 महीने का एरियर वगैरह का भुगतान था, जो नरेंद्र मोदी जी ने बढ़ाए थे पैसे, और वो पैसे भी बहनों के नहीं आए हैं। और साथ ही साथ जनवरी और फरवरी का उत्तर प्रदेश में बहनों का मानदेय भी नहीं आया, वो भी कब आएगा? तो मेरे ख्याल से यही एक सरकार को संदेश जा, जा रहा है हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी को कि वो इन चीज़ पर गंभीरता से विचार करें और एक उचित कदम करें, चाहे भले कार्रवाई करनी पड़े, कैसी भी कार्रवाई करें। माननीय जो निदेशालय में जो भी डायरेक्टर लोग बैठते हैं उनको एक कड़ा संदेश दें, ताकि ये हमारी बहनों के साथ में जो समय पर मानदेय का भुगतान नहीं हो पाता, क्यों इतनी देरी की जाती है। जहां 4 लोगों का मानदेय आ जाता है, वहीं 4 बहनों का अगर नहीं आता है तो उन बहनों को कैसा लगता होगा, उनके परिवार कैसे चलते होंगे, उनका घर कैसे चलता होगा, इन चीज़ों पर भी विचार करना चाहिए। और ये वीडियो आज आप लोगों को मानदेय को लेकर के था। ये हमारी बहनें ये वही 2 महीने के मानदेय के लिए परेशान है और यहाँ पे आप देख रहे हैं ज्ञापन वगैरह अपना लेकर के खड़ी है। ये सुबह हमने वीडियो में भी दिया था, एरियर वगैरह जो था उनका अक्टूबर नवंबर का, और 2 महीने जनवरी और फरवरी का जो मानदेय उनका नहीं आया उसके लिए भी ये प्रयास कर रही हैं। और साथ ही साथ आज ये कटे मानदेय को लेकर के ग्रुप में माया सिंह बहन हमारी हैं, उन्होंने ये डाली है पोस्ट और उसमें विधायक जी की ऑडियो है जो फोन पर बात की है, उसमें उन्होंने यही कहा है कि विधायक जी ने कि हमने मुख्यमंत्री जी से कहा है और देखो वो क्या करते हैं। लेकिन इस चीज़ को अभी यहीं तक ही सीमित रखिए कि मानदेय आपका आएगा, तो जब आ जाएगा भरोसा इंसान तभी कर पाएगा, क्योंकि अब आश्वासन और वार्ता और इन चीज़ों पर अब किसी को भरोसा रहा नहीं है, क्योंकि ऐसा कुछ दिखा ही नहीं उत्तर प्रदेश में कि भरोसा करने के लिए आंगनबाड़ी बहनें बार बार जो है आगे आए। क्योंकि यहाँ पे कहा गया सम्मानजनक मानदेय देने का, फिर प्रोत्साहन क्यों दिया गया, वो भी मात्र 1500। बहनों को इंतजार था कि ये भाजपा सरकार आएगी और वो अच्छा खासा मानदेय देगी। 800 रुपए तो अखिलेश सरकार ने भी बढ़ा दिए थे जब उनका सत्र समाप्त होने वाला था, बजट भी नहीं था, तब की ये बात है। तो उनकी उम्मीदें थी कि भाजपा सरकार आएगी तो कम से कम तो 10,000 मानदेय हमारा करेगी, जिस हिसाब से उनसे काम लिया जाता है। हर एक काम करती है, चाहे बीएलओ की ड्यूटी हो, चाहे आधार कार्ड हो, चाहे कोई भी काम हो, कितनी भी योजनाएं हो, हर एक योजना का वो 100% देती है बहनें अपना। वो बात सही है कि आज के टाइम पे स्मार्टफोन चलाना उनको नहीं आता है, क्योंकि जिस हिसाब से वो योजना में काम कर रही हैं उस हिसाब से वो स्मार्टफोन से बेहतर तरीके से काम नहीं कर सकती। लेकिन वही चीजें हैं, वो अपना लिखित तरीके से रजिस्टरों पर तो काम अच्छे से मेंटेन करती हैं। और सरकार को चाहिए रिकॉर्ड, रिकॉर्ड चाहे जैसे भी जाए। अब दिक्कतें क्या हो रही हैं, अवैध तरीके से डाटा फीडिंग के लिए पैसे मांगे जा रहे हैं। अगर सुपरवाइजर काम करने के लिए कहती है कि हम डाटा फीड करेंगे तो हमें को पैसे चाहिए। अब इन चीजों पर भी कौन विचार करे, हर कोई जानता, हर संगठन जानता है, लेकिन आवाज क्यों नहीं उठाते हैं? संगठन कहते हैं हम आपके लिए हैं, फिर आवाज क्यों नहीं उठाते? हमारी बहनें जो जनवरी फरवरी के मानदेय के लिए परेशान है, क्यों फिर आप जा करके निदेशालय में या क्यों ऐसी चीजें क्यों नहीं करती, बात क्यों नहीं करती, कहाँ मानदेय रहा है, किन बहनों का नहीं आया है। इन चीज़ों पर बात करें, पूछें। ये बहनें जवाब मांग रही हैं, डेली कमेंट में आते हैं कि हमारा मानदेय अभी तक नहीं आया है। और रही बात हमारे माननीय विधायक जी की, तो उनको भी धन्यवाद है कि अगर आपकी बात सत्य निकली और ये चुनाव से पहले अगर कुछ हुआ तब तो जनता की ये राय है, हमारे लोगों की ये राय है कि अगर चुनाव से पहले सरकार कुछ देगी तब तो ठीक है, अन्यथा ये सिर्फ और सिर्फ जुमलेबाजी होगी जो कि वोट के लिए सब किया जा रहा है। और इन चीज़ों से हमारी बहन चाहे माया सिंह जी हो, उनको भी सावधान रहना चाहिए। ये all India anganwadi news channel की तरफ से, जहां पे सभी आंगनबाड़ी बहनें हैं, हर राज्य से आंगनबाड़ी और हर एक संगठन जुड़ा हुआ है, तो आप सबको समझदारी से काम लेना होगा बिना किसी बहकावे में आए। क्योंकि हमारे साथ क्या हुआ आप सब जानती हो, हम लोगों के साथ में सम्मानजनक का खेल खेल करके 1500 प्रोत्साहन दे दिया गया और उसमें भी इतना ज्यादा काम का बोझ बढ़ाया जा रहा है। और रही बात निदेशालय से, तो निदेशालय से कभी समय पर पैसा नहीं पहुंच पा रहा है बहनों के खातों में, तो क्यों ये देरी होती है, जिस पर हमारे माननीय सिर्फ और सिर्फ मुख्यमंत्री जी ही कुछ विचार कर सकते हैं और समस्या का हल निकाल सकते हैं। तो एक छोटा सा मैसेज हमारे मुख्यमंत्री जी के लिए है कि वो इस चीज पर जरूर सोचें और बहनों को एक सही दिशा में ले जाएं। और रही बात हमारे बाबूलाल मौर्य जी को संगठन से निकाला गया, जिस पर बहुत लोग टिप्पणियां कर रहे हैं, क्या सही है क्या गलत है, अगर आप जानते नहीं हैं तो किसी पर दोष ना मरे तो ज्यादा अच्छा होगा, जब तक सबूत सामने नहीं रखे जाते। अगर हमारे रमेश राव जी ने उनको निकाला है तो उनको साक्ष्य भी रखने चाहिए थे ग्रुप में, जिसके आधार पर आप कैसे कह सकते हैं कि वो उन्होंने जो चंदा वसूली की है। हो सकता है लोग तो कह रहे हैं कि रमेश राव जी ही चंदा वसूली कर रहे हैं, उनके वहां के लोग कह रहे हैं, कमेंट में बहुत से मैसेज आए थे। मैं यही कहना चाहूंगा, फिर भी इन चीजों पर आप लोग विचार करें, क्यों आपस में अपनी एकता को तोड़ रहे हैं। या तो आप ये चीजें कि आंगनबाड़ी के हितैषी नहीं है वो लोग, जो लोग आपस में लड़ के अपनी एकता को खंडित कर रहे हैं, या फिर इनके काम होंगे जो कुछ ना कुछ गलतियां भी होंगी लोगों में, तो क्या गलतियां हैं सच के साथ में आप रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पे दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, ताकि बहनों में हमारी कंफ्यूजन ना हो और आप पर भी कोई दाग ना लगे, चाहे हमारे रमेश राव जी हों चाहे हमारे बाबूलाल मौर्य जी हों। तो सभी को सोचना चाहिए और मिलकर के संघर्ष करना चाहिए। वो जमाना चला गया है कि जब संगठन पैसे वसूल वसूल कर चंदा वसूली करते थे, अब आगे ऐसा समय आने पर कोई नहीं होने वाला, क्योंकि हमारी हर बहन जागरूक होगी और वो एक भी पैसा नहीं पहुंचाएगी। फिर आप चाहे जितना परेशान हो जाएं, फिर कोई भी संगठन हो कि चंदा वसूली के लिए आज नहीं तो कल के इंतजार में बैठे होंगे, तो वो आपका कुछ नहीं होने वाला है। ये एक कड़ा संदेश है, क्योंकि हमारे मुख्यमंत्री जी भले ही कुछ करना पड़े, मुख्यमंत्री जी से वार्ता करनी पड़े, चाहे जो अच्छे संगठन है वो जाकर के वार्ता करेंगे, और ऐसे जो संगठन है उनके खिलाफ भी कुछ ना कुछ एक्शन भी लिए जाएंगे जो चंदा वसूली के लिए बहुत ज्यादा चर्चाओं में अगर आएंगे। तो इन चीजों पर विचार करिए और हमारी जो बहनें हैं मानदेय को लेकर के उनकी समस्या पर आप विचार करें तो ज्यादा अच्छा होगा, ना कि आपस में आप लड़े और फूट डालें। तो आंगनबाड़ी की समस्या यही है कि उनका जनवरी और फरवरी का मानदेय नहीं आया है, और साथ ही साथ कहना चाहूँगा 3 माह का जो कटा मानदेय है जिन बहनों को नहीं मिला था उसके बारे में हमारे सम्मानीय लोग विचार करें तो बहुत अच्छा होगा। और जो भी है फिलहाल मैं यही कहना चाहूँगा ग्रुप में हमारे इन दोनों भाइयों को लेकर के, चाहे रमेश राव जी हो चाहे बाबूलाल मौर्य जी हो, इन पर गलत तरीके से कोई लोग टिप्पणी ना करें, जो भी होगा। और मैं तो यही कह रहा हूं कि उनको साक्ष्य रखने चाहिए ताकि हमारे लोग जो सच्चाई को भी जान सकें, तब तो अच्छा है, अन्यथा ऐसे अगर उंगली उठाएंगे तो लोग आप पर भी उंगली उठाएंगे, जो कि इसके लिए आप कुछ कर भी नहीं सकते, कह भी नहीं सकते, क्योंकि संगठन चाहे कुछ भी हो और संगठन अगर खुद में है तो वो अपनी सच्चाई पर ही जिंदा रहता है। तो बात यही है कि आपको साक्ष्य रखने चाहिए ताकि लोग जाने कि हाँ ऐसी ऐसी बात है, अन्यथा ये चीज़ें लोग मानेंगे नहीं और फ़ायदा क्या है कि आप पर भी उंगली उठेगी। तो मैं नहीं चाहता कि किसी पर भी उंगली उठे। हमारे जितने भी लोग हैं अगर आंगनबाड़ी के हितैषी हैं और अपने लिए नहीं आंगनबाड़ियों के लिए अपना समर्पण ये दे रहे हैं, अपना इतना कीमती समय दे रहे हैं, तो उसके लिए धन्यवाद है। और रही बात ये मानदेय की, तो मानदेय आएगा या नहीं आएगा ये समय बताएगा और यह समय भी बताएगा। और संगठन को बस यही राय है हमारी अपने चैनल की तरफ से कि बहनों को बिकने मत देना, बहनों को झुकने मत देना। और मैं यही कहना चाहूँगा कि बहनें आप पर विश्वास करती हैं, लेकिन इनको गुमराही की तरफ मत ले जाना और इनको एक उजाले की तरफ ले जाना ताकि हमारी बहनें सच को जान सकें। और दूसरी तरफ इनका मानदेय अगर आ सकता है तो चुनाव से पहले आएगा, तब तो भरोसा होगा, अन्यथा 2 साल से इंतजार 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 होता रहा उत्तर प्रदेश में, लास्ट में मिला क्या? इतनी मेहनत और कड़ी मशक्कत के बाद में मिला तो वो मात्र प्रोत्साहन मिला। तो जिससे अंदाजा आप लगा सकते हैं कि सरकार आपको क्या देने वाली है और आपकी कितनी सुध लेती है। फिर मैं इस बात पर भी कायम नहीं हूं कि मैं कांग्रेस का समर्थक हूं या कांग्रेस वाले से मुझे बहुत ज़्यादा प्यार है, क्योंकि मैं सब जानता हूं, यहाँ पे मुझसे कुछ छिपा नहीं है, चाहे कांग्रेस हो चाहे कुछ हो। माननीय जो हमारी इंदिरा ये आई थी प्रियंका गांधी जी, वो उनको भी सुध आई है हमारी आंगनबाड़ी बहनों की। तो कब आई है? जब चुनाव आए हैं तभी दोस्तों आई है, जब वो सत्ता में आई है, मैदान में आई है, चुनाव प्रसार के लिए आई है। तो अच्छा यही कि सूझबूझ अपनी बढ़ाएं, ना कि पार्टियों के चक्कर में पड़े रहें और किसी को सपोर्ट करें। सपोर्ट करना है तो अपने उन लोगों को करें जो आपके लिए मेहनत कर रहे हैं और जो आपके लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। आपने संगठन, जो संगठन अपनी पूरी जिंदगी बिता दी है आप लोगों को लेकर के और सच्चाई के साथ में आगे बढ़ रहे हैं, और कुछ उन लोगों के लिए भी जो आपकी आवाज़ उठाते हैं, ना कि पार्टियों को लेकर के आप इतने खुश हो जाएं कि हमारी ये पार्टी आ जाएगी तो हमारी मांग पूरी हो जाएगी। हम लोगों को उम्मीद तब भी थी जब हमारी भाजपा सरकार आने वाली थी, लेकिन उम्मीदों पर क्या हुआ वो आपने सबने देखा है। तो मैं ज़्यादा कहना नहीं चाहूँगा दोस्तों, ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए खबरें थी, तो आपको कैसी लगी। अगला जो वीडियो।